तो आज शेयर करूँगा आपके साथ में पनीर टिक्का की रेसिपी और इसको हम घर पर बनाएंगे बिना ग्रिल, बिना तंदूर का और बिल्कुल होटल और रेस्टोरेंट से भी बेहतर इसको हम अपने घर पर बना सकते हैं। और इसको किस तरीके से बेहतर बना जा, बनाया जाता है तो वो ट्रिक मैं आगे आपके साथ में शेयर करूँगा। आपको वीडियो को पूरा देखना है तो ज़्यादा समय न लेते हुए करते हैं रेसिपी को स्टार्ट। तो सबसे पहले हमें paneer के इस तरीके से पीस काट लेने हैं। उसके बाद हमें इसमें ऐड करना है नमक और उसके बाद जो है हल्दी और मिर्ची इसके ऊपर से इस तरीके से ऐड कर लेंगे, जिससे कि जो है मैग्नेशन अच्छे से पकड़ जाए paneer के ऊपर। तो ये ट्रिक होती है कि हमारा मसाला पनीर टिक्का से अलग नहीं होता है। उसके बाद हमें इसके ऊपर डालना है इस तरीके से प्याज, टमाटर और शिमला मिर्च। आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हो और आप जो आपको पसंद नहीं है आप उसको स्किप भी कर सकते हो। उसके बाद जो है हम इसमें डालेंगे पनीर टिक्का का मसाला, जिसका वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, तो वहाँ पे आप जाकर देख सकते हो। तो इसको हम अच्छे से मिलाएंगे इस तरीके से paneer को, और मसाला जब हमारा अच्छे से मिल जाए तो हमें इसको पाँच से दस मिनट के लिए इसको रेस्ट पे छोड़ देना है मैग्नेशन में, जिससे कि जो है हमारा paneer मसाले अच्छे से मैग्नेशन से सोख ले। उसके बाद हमें इस तरीके से एक सीख लेनी है। तो मैंने जो है साते स्टिक लिया है, आप इसकी जगह कुछ भी ले सकते हो। तो इस तरीके से हमें इसको एक एक पीस करके हमें इस तरीके से इसको लगा लेना है और एक एक करके हमें पनीर टिक्का इसमें ऐड कर लेना है इस तरीके से। उसके बाद जो है मैं जो है दूसरी सीख लिया है, उसमें भी हम ठीक इसी तरीके से हम फटाफट इस तरीके से पनीर टिक्का को लगा लेंगे। तो हमें ध्यान रखना है, paneer पहले paneer, फिर कैप्सिकम, फिर प्याज, फिर टमाटर, इस तरीके से इसको हैंग करना है, जिससे जो है हमारा paneer कुक करते हुए हिले ना और काफ़ी टाइट से ये जो है सीख के ऊपर लगे रहे। तो इस तरीके से मैंने जो है इस तरीके से paneer को अच्छे से लगा लिया है। तो आपको भी ध्यान रखना है कि हम paneer पहले paneer, फिर हम जो है टमाटर या प्याज, कैप्सिकम और इस तरीके से जो है उसके बाद paneer को ऐड करेंगे तो काफ़ी अच्छे से टाइट से लग जाता है। तो इस तरीके से मैंने सबको अच्छे से सीख में लगा लिया है। अब हम इसको करेंगे कुक।
उसके बाद जो है मैंने पहले जला लिया है गैस। तो गैस को हमें हाई फ्लेम में ऑन कर लेना है। उसके बाद जो है हमें इस तरीके से इसको सेक लेना है, जिससे कि हमारा मसाला इसके ऊपर चिपका रहे और paneer वाइट वाइट ना दिखे। तो इस तरीके से हमें ध्यान रखना है। तो ये हमारी ट्रिक नंबर दो है। तो इस तरीके से अगर आप इसको गैस के ऊपर सेकोगे पहले तो आपका paneer मसाला छोड़ेगा नहीं, बिल्कुल नहीं, और काफ़ी टाइट से ये paneer के ऊपर लगा रहेगा। और उसके बाद जो है हमें इसको अच्छे से चारों तरफ सेक लेना है। इससे जो है जब तक ये जो है इस तरीके से हल्का सा रोस्ट ना हो जाए तो हमें ये ध्यान रखना है। और उसके बाद जो है हम इसको डालेंगे नॉन स्टिक तवा के ऊपर इस तरीके से, और गैस को हम मीडियम हाई फ्लेम में जला लेंगे। उस तरीके से फिर मैं दूसरे paneer की सरिया को भी सेक लूँगा। तो इस तरीके से हमें सेक लेना है। तो चारों तरफ हमें ध्यान रखना है काफ़ी अच्छे से सिक जाए। तो इस तरीके से हमें घुमा घुमा कर चारों तरफ अच्छे से सेक लेना है। और उसके बाद हमें इस सीख को भी हम डाल देंगे ये नॉन स्टिक तवा के ऊपर। तो इस तरीके से हमें गैस की फ्लेम मीडियम रखनी है और चारों तरफ इसको अच्छे से घुमा लेना है तवा के ऊपर भी, जिससे जो है paneer अच्छे से गर्म हो जाए। उसके बाद मैंने कोयले को जो है गैस में जलाने के लिए रख दिया है। तो इस तरीके से हम चारों तरफ इसको अच्छे से सेक लेंगे। तो इस तरीके से हमें पनीर टिक्का को ध्यान रखना है कि हमें एक ही साइड ज़्यादा नहीं सेकना है, चारों तरफ इसको बराबर से सेक लेना है तभी इस तरीके से। तो ये पनीर टिक्का जो है परफेक्ट सीख कर तैयार हो गया है। अब हमें गैस की फ्लेम बिल्कुल लो कर देनी है। और उसके बाद जो है हमें जो है साइड में जो है मैंने एक कटोरी लिया है, आप कटोरी की जगह सिल्वर फॉयल भी ले सकते हो। उसके बाद जो कोयला हमने जलाया था उसको डाल देंगे और इसमें जो है एक स्मोक दे देंगे, जिससे कि तंदूरी फ्लेवर इसमें अच्छे से आ जाए और लगे नहीं कि हमने इस पनीर टिक्का को घर पे बनाया है। तो कोयला का स्मोक काफ़ी अच्छा रहता है स्नैक्स के ऊपर। तो इस तरीके से देखो काफ़ी अच्छे चारों तरफ से पनीर टिक्का सिक जाता है और ये पनीर टिक्का जो है तैयार हो गया है। आप इसको सर्व कर सकते हो, आप चाहे इसको सर ये सीख से भी निकाल सकते हो। तो उम्मीद करूँगा आज की ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है, उसके बाद जो है हम इसके ऊपर डाल देंगे चाट मसाला और उसके बाद डाल देंगे थोड़ा हरा धनिया। हम इसको काट कर भी सर्व कर सकते हैं। तो आप अपनी अकॉर्डिंग कर सकते हैं। अगर आपको मेरी आज की ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साइड में लगे बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें, जिससे कि आने वाला नोटिफिकेशन आपको जल्दी मिलेगा। धन्यवाद। Bye bye.